चलिए नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका पीएससी वाला के इस यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है गौरव। आज का सेशन स्टार्ट करेंगे। आज का सेशन मेनली बेस रहने वाला है apex bank और जिला केंद्र सहकारी बैंक भर्ती 2023 पर। इस सेशन में आज हम mostly Chhattisgarh cooperative society act 1960 के प्रश्न देखने वाले हैं। थोड़े प्रश्न English लैंग्वेज और Maths से रिलेटेड रहने वाले हैं। सेशन को पूरा अटेंड करिएगा और देखेगा आपका कितना सही हो पा रहा है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं बताना चाहूँगा, जो हमारे द्वारा यूट्यूब में सेशन लिया जाता है इसकी पीडीएफ आपको हमारे ऐप cgpsc knowledge hub के यूट्यूब लेक्चर पीडीएफ सेक्शन में देखने को मिलेगी। आप वहां जाके उसको परचेस करिएगा, आपको महीने भर की पीडीएफ देखने को मिलेगी। और apex bank इसके लिए ऑनलाइन कोर्स और एक टेस्ट सीरीज़ भी लॉन्च हो चुका है, आप इसको अवेल कर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारे ऐप cgpsc knowledge hub को डाउनलोड करिएगा, उसमें आपको सभी कोर्सेज, टेस्ट सीरीज़ और पीडीएफ नोट्स के बारे में जानकारी मिल जाएगी। CGPSC pre test series start हो चुका है, आप इसको भी अवेल कर सकते हैं। चलिए सेशन का पहला क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन पूछ रहा है, राज्य सहकारी चुनाव आयोग मतलब स्टेट कोऑपरेटिव इलेक्शन कमीशन, इसके किस उद्देश्य के लिए प्राधिकरण या निकाय होगा? इनमें से आपको बताना है। पहला स्टेटमेंट आपके सामने क्या बोल रहा है, मतदान सूची की तैयार तैयारी का जो अधीक्षण रहता है, निर्देशन रहता है, नियंत्रण रहता है, इसके लिए पहला स्टेटमेंट है। दूसरा बोल रहा है सहकारी समिति के सभी चुनाव का संचालन के लिए या एक पंचायत के सभी चुनाव का संचालन के लिए, किसी नगर पालिका के सभी चुनाव का संचालन के लिए। ठीक है, ये इसकी बात हो रही है स्टेट कोऑपरेटिव इलेक्शन कमीशन की, मतलब राज्य सहकारी चुनाव आयोग है। इसका मेन उद्देश्य आपको बताना है। ठीक है, स्टेटमेंट, चार स्टेटमेंट दिए हुए हैं, option A B C D के अनुसार बताइएगा। आप सभी कनेक्ट हो जाइएगा। सभी को मेरी तरफ से गुड मॉर्निंग। इन केस अगर कोई स्ट्रीमिंग या ऑडियो में दिक्कत इन केस आएगा तो बताइएगा। ठीक है, चलिए सभी को मेरी तरफ से गुड मॉर्निंग। आज का सेशन मोस्टली जो एक्ट है ना उस पर बेस रहने वाला है, क्योंकि हमने एक्ट के क्वेश्चन थोड़े उसको बहुत दिन से नहीं किए थे, तो आज उसी पे थोड़ा डील करते हैं। एक इम्पॉर्टेंट सेक्शन भी आपके सिलेबस में वो बनता है। क्या बोल रहे हैं, डी बोल रहे हैं। देखो डी इसका आंसर नहीं रहेगा। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए जो स्टेट कोऑपरेटिव इलेक्शन कमीशन रहता है, पहला स्टेटमेंट के अनुसार मतदान सूची को तैयार करने का जो अधीक्षण रहता है, निर्देश और नियंत्रण, ये बिल्कुल करता है और सहकारी समिति के सभी चुनाव का संचालन करता है। लेकिन क्या स्टेट कोऑपरेटिव इलेक्शन कमीशन एक पंचायत के सभी चुनाव का संचालन करता है क्या? नहीं करता है। ठीक है, या किसी नगर पालिका के सभी चुनाव का संचालन करता है? नहीं करता है। इसमें पहला और दूसरा स्टेटमेंट सही रहेगा। ठीक है, सही इसका आंसर ए रहेगा, वन एंड टू। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। एक ऐसी सोसाइटी जिसका शेयर पूंजी का पचास प्रतिशत से कम हिस्सा सरकारी शेयर पूंजी को छोड़कर सोसाइटी के पास रहता है उसको क्या बोलते हैं? लाइट लाइट चले गई है, देखते हैं थोड़ा देर में शायद आ जाए, नहीं आएगी तो पीडीएफ आपको हमारे ऐप उसमें मिल जाएगा। ठीक है, चलिए उसका छोड़िएगा, लाइट का आती जाती रहती है, उसके बारे में कुछ नहीं कर सकते। सेकंड क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा, एक ऐसी सोसाइटी जिसकी शेयर पूंजी का कितना 50% से कम हिस्सा सरकारी शेयर पूंजी को छोड़कर सोसाइटी के पास रहता है, उस सोसाइटी को बोलते क्या है? क्या बोलते हैं? संघीय सोसाइटी बोलते हैं क्या? ठीक है, इसको क्या बोलते हैं? संघीय सोसाइटी। ठीक है, इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसको क्या बोला जाता है? संघीय सोसाइटी। बिल्कुल जितने लोग बी बोल रहे हैं, बी इसका सही आंसर रहेगा। संघीय सोसाइटी या फेडरल सोसाइटी भी इसको बोलते हैं। इसका अर्थ क्या रहता है? एक ऐसी सोसाइटी रहता है जिसका शेयर पूंजी का कम से कम कितना 50% हिस्सा सरकारी शेयर पूंजी को छोड़कर सोसाइटी के पास ही रहता है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। बी इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। इसको लेते हैं छत्तीसगढ़ सहकारी सोसाइटी अधिनियम 1960 में निम्नलिखित में से किस सोसाइटी का उल्लेख नहीं है? ठीक है, जितने भी ऑप्शन दिख रहे हैं इनके अनुसार आपको बताना है। ऑप्शन है federal, general, industrial, marketing, multipurpose. इनमें आप बताइएगा option A B C D के अनुसार किसका आपको उल्लेख नहीं मिलेगा। किस पर? छत्तीसगढ़ सहकारी सोसाइटी अधिनियम 1960 में किसका जिक्र आपको नहीं मिलेगा। ठीक है, तो ये सब थोड़े ट्रिकी क्वेश्चन रहते हैं, ध्यान से लगाना है। ठीक है, जल्दी करिएगा। थर्ड क्वेश्चन में है, जल्दी। नन, सबका जिक्र मिलने वाला है क्या? नन होगा क्या इसका आंसर? बिल्कुल इसका आंसर होगा इनमें से कोई भी नहीं। देखो ये छत्तीसगढ़ सहकारी सोसाइटी अधिनियम 1960 में आपको इन सभी जितने भी सोसाइटी का जिक्र दिख रहा है ना, सबका जिक्र मिलेगा। फेडरल हो, जनरल हो, इंडस्ट्रियल हो, मार्केटिंग हो, मल्टीपर्पस, ये सब जितनी भी सोसाइटी है आपको उसका उल्लेख देखने को मिलता है। ठीक है, सभी का उल्लेख देखने को मिलता है। और क्वेश्चन में पूछा जा रहा था किसका नहीं मिलता है, तो इसका सही आंसर होना चाहिए डी, बिल्कुल इनमें से कोई नहीं। ठीक है, इंपॉर्टेंट था। चलिए गुड मॉर्निंग। अगला क्वेश्चन लेते हैं। ये इजी है, एकदम बेसिक है, इसमें आप गलती मत करिएगा। और बताइएगा छत्तीसगढ़ सहकारिता सोसाइटी अधिनियम 1960 में अध्याय की संख्या कितनी है? ठीक है, जल्दी करिएगा, 12, 9, 10 या 11। अच्छा, उसके नाम भी अगर कोई बता पाए, जैसे पूरे तो आप नहीं बता पाएंगे 11, जस्ट फॉर एग्जांपल ले लीजिए, पहले से लेकर तीसरे अध्याय के बारे में थोड़ा बता दीजिएगा। क्या बोल रहे हैं? डेमो क्लास रिकॉर्ड नहीं है क्या, मुझे देखना है ऐप में।
डेमो क्लास आपको ऐप में एक दो ठो क्लास का डेमो मिल जाएगा, ठीक है। आप सबसे पहले ऐप डाउनलोड करिएगा, उसमें डेमो क्लास भी रहते हैं, डेमो क्लास बिल्कुल आपको देखने को मिलेगा, आप वहां जाके उसको रेफर कर लीजिएगा, डेमो क्लास मिल मिलते हैं, ठीक है। चलिए, इजी है, बेसिक है। इसमें क्या पूछ रहा है, कितने अध्याय हैं, टोटल ग्यारह अध्याय आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। सही इसका आंसर रहेगा टोटल इसमें ग्यारह अध्याय हैं। देखो अब इनके नाम आपको थोड़ा बहुत याद करना पड़ेगा क्योंकि अब एग्जाम में फिक्स नहीं है कौन से अध्याय के बारे में पूछ लिया जाए, ठीक है। अब देखो जो अध्याय एक से लेकर ग्यारह का ये पूरा सूची है, आपको मैं पीडीएफ में प्रोवाइड कर दूंगा, लेकिन आपको एक दो ठो याद रखना पड़ेगा, जैसे कि अध्याय एक हमेशा प्रारंभिक रहता है, ठीक है। उसके अलावा जो अध्याय दो है पंजीकरण से रिलेटेड है, अध्याय तीन सदस्य और उनके विशेष अधिकार, कर्तव्य और दायित्व से रिलेटेड है, अध्याय चार जो सोसाइटी रहता है उसके कर्तव्य, विशेष अधिकार, संपत्ति, निधि, ये सब जितने भी रहते हैं उससे रिलेटेड रहेगा। अध्याय पाँच सोसाइटी का प्रबंधन से रिलेटेड रहेगा। उस प्र, उस प्रकार five A, six, seven, eight total आपको ग्यारह अध्याय देखने को मिलेंगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं, इसी से रिलेटेड क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ सहकारिता सोसाइटी अधिनियम 1960 में कितने धाराएं आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। ये क्वेश्चन हम कर चुके हैं, लेकिन इसको आप फिर भी इग्नोर नहीं कर सकते ऐसे क्वेश्चंस को, ठीक है। एकदम फैक्चुअल क्वेश्चन रहते हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन रहते हैं, इसमें आप गलती नहीं होना चाहिए अगर आपने एक्ट पढ़ा है तो, ठीक है। जल्दी नाइन्टी सिक्स, नाइन्टी सिक्स, नाइन्टी सिक्स रहते हैं क्या? बिल्कुल नाइन्टी सिक्स रहते हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन लेते हैं, चलिए बताना है भारतीय संविधान का कौन सा भाग, which part of Indian constitution deals with sahakarita samiti, cooperative society, which part of Indian constitution deal with cooperative society. ये सब पार्ट्स के नाम दिए हुए हैं, इनमें से बताना है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का कौन सा जो पार्ट है वो कोऑपरेटिव सोसाइटी से डील करता है, ठीक है, उससे संबंधित है। पार्ट नाइन, नाइन बी, टेन या इलेवन। जल्दी करिएगा, एकदम बेसिक क्वेश्चन है। कौन सा पार्ट डील करता है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का कोऑपरेटिव सोसाइटी से, ठीक है। Nine B, B nine B deal करता है, ठीक है। इंपॉर्टेंट था जो पार्ट नाइन बी है ना, संविधान का भाग नाइन बी सहकारी समिति समिति से रिलेटेड आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। उसके जितने भी लोकतांत्रिक कामकाज रहते हैं उससे रिलेटेड आपको प्रावधान देखने को मिलेंगे। अगर इसके बात करें तो ये एक संवैधानिक संशोधन दो हज़ार अधिनियम दो हज़ार ग्यारह के द्वारा ये संविधान में इंक्लूड किया गया था, ठीक है। सही इसका आंसर रहेगा नाइन बी। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं, भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद सहकारी समिति के खाते की जो लेख परीक्षा है उससे रिलेटेड है? लेख परीक्षा ऑडिटिंग को बोलते हैं, ठीक है। इसमें आपको बताना है which article which article of Indian constitution deal with audit of cooperative society. ये सब जितने भी हैं कॉन्स्टिट्यूशंस के आर्टिकल्स हैं, ठीक है। जैसे कि 243 जेड के Z L, Z M या जेड एन, ये सब जितने भी हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशंस के आर्टिकल्स हैं, तो इनमें से आपको बताना है which part of Indian constitution mainly deals with audit of cooperative society. चलिए जेड एल बता रहे हैं, जेड एल डील करता है क्या? ठीक है, पक्का जेड एल करता है क्या? जेड एल नहीं करता है, जेड एम करता है। ठीक है, इसको याद रखिएगा। भारतीय संविधान का जो आर्टिकल 243 जेड एम है, ये सहकारी समिति के जो ऑडिटिंग होता है उसके खातों का लेख परीक्षा होता है, उससे संबंधित आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, 243 जेड एम इम्पोर्टेंट था ये, और ये 2011 में संतानवे संवैधानिक संशोधन अधिनियम से संविधान में एक नया भाग जोड़ा गया था नाइन बी, उसमें आपको शीर्षक देखने को मिल जाएगा सहकारी सहकारी समिति, इससे रिलेटेड आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, लेकिन कौन सा आर्टिकल डील करता है ऑडिटिंग से? 243 जेड एम इसका सही आंसर रहेगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। इसमें आपको बताना है राज्य सहकारी चुनाव आयोग मतलब स्टेट कोऑपरेटिव इलेक्शन कमीशन का तात्पर्य इस अधिनियम की किस धारा में आपको निर्देशित आयोग से है। ठीक है, धारा यहाँ पर बहुत सारी दिया हुआ है, 40B, 50B, 60B या 70B। ये आपको किस में उल्लेख देखने को मिलेगा? स्टेट कोऑपरेटिव इलेक्शन कमीशन का, राज्य सहकारी चुनाव आयोग का। ठीक है, जल्दी करिएगा, नहीं पता है किसी को पता है तो बताइएगा, नहीं तो थोड़ा सीखते चलिएगा। ठीक है, ऐसे ही क्वेश्चन आपको आपके आने वाले एग्ज़ाम, हार्डली कब है, पंद्रह तारीख को एग्ज़ाम फिक्स नहीं है, लेकिन संभावित तो पंद्रह तारीख को ही है। ठीक है, पंद्रह तारीख को इसी टाइप के क्वेश्चन देखने को मिलने वाले हैं। चलिए क्या बता रहे हैं, एट का बी बता रहे हैं, फिफ्टी बी में देखने को मिलेंगे क्या? फिफ्टी बी में स्टेट कोऑपरेटिव इलेक्शन कमीशन से रिलेटेड बिल्कुल प्रोविजंस देखने को मिलते हैं। ठीक है, क्या होता है राज्य सहकारी चुनाव आयोग, ठीक है, इससे रिलेटेड आपको प्रोविजंस किस में देखने को मिलते हैं, धारा फिफ्टी बी में, इसको आप याद रखिएगा। ठीक है, ये हम पहले भी कर चुके हैं, फिफ्टी बी इसका सही आंसर रहेगा। ठीक है, पंद्रह को है, चलिए पंद्रह को है तो देख लेते हैं, संभावित डेट पंद्रह को ही है, उसी के हिसाब से आपको तैयारी करते चलना है। और इम्पोर्टेंट इसको मार्क करिएगा क्वेश्चन को और बताइएगा किसी सहकारी समिति के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, चेयरपर्सन, उपाध्यक्ष, सचिव या कोषाध्यक्ष और किसी सहकारी समिति के बोर्ड द्वारा चुने गए किसी भी अन्य व्यक्ति को क्या कहा जाता है? इन सभी में से एक पदेन सदस्य कहा जाता है, निर्वाचित सदस्य कहा जाता है, मनोनीत सदस्य कहा जाता है या पदाधिकारी कहा जाता है, क्या कहा जाता है? ठीक है, चलिए जल्दी करिएगा, डायरेक्ट एक्ट से ही क्वेश्चन है। आचार संहिता लगने से एग्ज़ाम पंद्रह को होगा सर जी। ठीक है, एग्ज़ाम देख लेते हैं, एडमिट कार्ड रिलीज़ करेगा तो उसमें क्या डेट देता है। ठीक है, इसको एक बार चेक कर लीजिएगा क्या डेट देगा और क्या बता रहे हैं। डी कहा जाता है, पदाधिकारी कहा जाता है, बिल्कुल। ठीक है, पदाधिकारी आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, एक्ट का अगर जो डेफिनेशन पढ़ा होगा उसमें आपको क्या पढ़ने को मिलता है, एक पदाधिकारी क्या रहता है, इसका अर्थ रहता है समिति का अध्यक्ष, ठीक है, उपाध्यक्ष, जितने भी उपाध्यक्ष रहते हैं, सचिव रहते हैं, ठीक है, कोषाध्यक्ष, उसको आप बोलेंगे। ठीक है, डी इसका सही आंसर रहेगा पदाधिकारी। चलिए बताइएगा, एक ऐसी सोसाइटी है जो ना तो एपेक्स सोसाइटी है ना ही सेंट्रल सोसाइटी है, उसको आप क्या कहेंगे? जल्दी करिएगा, आंसर सही लगा फिर। चलो जल्दी करो, टेंथ क्वेश्चन में है, टेंथ क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा। ठीक है, जल्दी। ए प्राइमरी सोसाइटी भी बोलेंगे क्या? प्राइमरी बोलेंगे, बिल्कुल प्राइमरी बोलेंगे, प्राथमिक सोसाइटी भी इसको आप बोल सकते हैं, English में प्राइमरी सोसाइटी बोलते हैं। इसका अर्थ रहता है एक ऐसी सोसाइटी ना तो वो एपेक्स सोसाइटी है ना ही वो केंद्र सोसाइटी है। ठीक है, उसको आप प्राइमरी सोसाइटी बोलेंगे। इनमें से आपको बताना है केंद्र सरकार राज यानी केंद्र राज्य सरकार निम्नलिखित श्रेणी में एक या अधिक अधिकारी को नियुक्त कर सकती है। ठीक है, किसकी बात हो रही है? केंद्र सरकार की यहाँ बात हो रही है। ठीक है, केंद्र सरकार निम्नलिखित श्रेणी में किसको नियुक्त कर सकती है? ठीक है, इनमें से आपको बताना है क्या क्या दिया हुआ है। सहकारी समिति के अतिरिक्त रजिस्ट्रार, संयुक्त रजिस्ट्रार, उप रजिस्ट्रार या सहायक रजिस्ट्रार। ठीक है, इंपॉर्टेंट मार्क करिएगा, देखते हैं किसका किसका सही हो पाता है इलेवेंथ क्वेश्चन। ठीक है, यहाँ पर मेनली किसका बात हो रहा है? सेंट्रल गवर्नमेंट का बात हो रहा है। सेंट्रल गवर्नमेंट मान लीजिए किसी भी श्रेणी में नियुक्ति करता है तो कौन कौन से अधिकारी को नियुक्त कर सकता है, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए बताइएगा किसको नियुक्त कर सकता है। <coughs> डी पक्का? डी को मतलब वन टू थ्री फोर डी बोल रहे हो सब, वन टू थ्री फोर। देखो यहाँ किसकी बात हो रही है, केंद्र सरकार की बात हो रही है। ठीक है, देखो सेंट्रल गवर्नमेंट जो रहता है ना, अगर सहकारी समिति की बात की जाए तो उसकी नियुक्ति में कोई प्ले रोल प्ले नहीं करता है। सही इसका आंसर रहेगा इनमें से कोई भी नहीं। यहाँ केंद्र सरकार नहीं होना चाहिए था, यहाँ होना चाहिए था राज्य सरकार। जो राज्य सरकार रहती है ना, वो किसी भी श्रेणी में एक या अधिक पदाधिकारी को नियुक्त कर सकता है। उनमें कौन कौन से इंक्लूड रहते हैं? एक अतिरिक्त रजिस्ट्रार रहता है, संयुक्त रजिस्ट्रार रहता है, उप रजिस्ट्रार रहता है और सहायक रजिस्ट्रार रहता है। लेकिन यहाँ केंद्र सरकार लिखा हुआ है ना, सही इसका आंसर रहेगा इनमें से कोई भी नहीं। ठीक है, इनमें से कोई भी नहीं होगा। अगर यहाँ पर राज्य सरकार होता तब आप इसको सभी को इंक्लूड कर सकते थे। ठीक है, इसका सही आंसर डी नहीं होगा, सी होगा। ठीक है, इंपॉर्टेंट था। चलिए, सहकारी समिति अधिनियम 1960 में निम्नलिखित में से कौन सी धारा सहकारी समिति के पंजीकरण से रिलेटेड है, रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड है? जल्दी बताइए, धारा दो, तीन, चार या पाँच। एकदम बेसिक है। ठीक है, जल्दी उसको उठा के अगर देखेगा अगर आपने एक्ट अभी तक नहीं खोला है तो बहुत मुश्किल हो जाएगा अगर इसको आपको पता नहीं है। रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड आपको कौन सा सेक्शन देखने को मिलता है? धारा तीन तीन है क्या? धारा चार है, ठीक है, धारा चार में आपको देखने को मिलता है, ठीक है। धारा चार अगर आप देखेंगे तो धारा चार आपका किससे रिलेटेड है? पंजीकरण होने वाली सोसाइटी से, ठीक है। इससे इस अधिनियम के जितने भी प्रावधान रहते हैं इस सोसाइटी के उद्देश्य सहकारी सिद्धांत के अनुसार उनके सदस्य की आर्थिक हित, इससे रिलेटेड आपको देखने को मिलता है, ठीक है। धारा चार इसका सही आंसर रहेगा, यानी पंजीकृत होने वाली सोसाइटी से रिलेटेड है, ठीक है। इंपॉर्टेंट था, English में अगर जो पढ़ता है सोसाइटी टू बी रजिस्टर्ड, ये प्रोविजन आपको देखने को मिलेंगे। धारा चार इसका सही आंसर रहेगा, ध्यान दीजिएगा थोड़ा, ठीक है। चलिए थर्टीन का लेते हुए चलते हैं। प्राथमिक सोसाइटी के मामले में पंजीकरण के समय कम से कम कितने प्रतिशत महिलाएं सदस्य रहनी चाहिए? ठीक है, जल्दी बताइएगा, ऑप्शन आपके सामने है, तैंतीस, पचास, छाछठ या पचहत्तर। ओनली रजिस्ट्रेशन समझी थी, ठीक है, एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन घुमाते हैं, ठीक है। और इसमें बताइएगा एक प्राथमिक सोसाइटी है, इसके मामले में अगर कोई पंजीकरण होता है यानी रजिस्ट्रेशन के समय कितने प्रतिशत महिला सदस्य रहनी चाहिए, इंपॉर्टेंट है, ये आपको पता होना चाहिए। तैंतीस, पचास, छाछठ या पचहत्तर कितने रहने चाहिए? बिल्कुल तैंतीस परसेंट रहनी चाहिए, ठीक है। कोई भी अगर एक प्राथमिक सोसाइटी है, अगर रजिस्ट्रेशन कराने वो जाती है तो उसमें आपको तैंतीस परसेंट वुमेन मेंबर्स सदस्य होना चाहिए, ठीक है। चलिए इसमें बताना है सोसाइटी के पंजीकरण की शर्तें आपको क्या-क्या देखने को मिलेगी। पहला शर्त दिया हुआ है भारतीय अनुबंध अधिनियम 1872 की धारा 11 के तहत अनुबंध करने के लिए सक्षम कम से कम दस सद-, दस व्यक्ति, दस अलग-अलग परिवार के सदस्य, निकट संबंधी नहीं होने चाहिए ऐसे, या एक ही कस्बे या गांव या गांव के समूह, सघन समूह के निवासी या उपरोक्त सभी। मान लो कि किसी सोसाइटी का हम पंजीकरण करने जा रहे हैं तो कोई कंडीशंस आपको देखने को मिलती है ना, तो ऐसे कौन-कौन से कंडीशन इनमें से आपको देखने को मिलेंगे? सभी देखने को मिलते हैं, ठीक है, सभी इसमें देखने को मिलेंगे। सबसे पहले भारतीय अनुबंध अधिनियम 1872 की धारा 11 के तहत जितने भी आपको अनुबंध करने में सक्षम कम से कम 10 व्यक्ति लगेंगे, 10 अलग-अलग परिवार के सदस्य रहने चाहिए, निकट संबंधी नहीं होने चाहिए और एक ही कस्बे और गांव या गांव का एक सघन समूह के निवासी रहना चाहिए। सही इसका आंसर रहेगा उपयुक्त सभी, ठीक है। चलिए इसमें बताना है निम्नलिखित में से एक से अधिक शीर्षकों के अंतर्गत सभी सोसाइटी को कितने प्रमुखों के अंतर्गत वर्गीकृत किया गया है, ठीक है, कितने सोसाइटी यानी कितने, वो बताना है सभी सोसाइटीज़ को कितने प्रमुख में, कितनी कैटेगरीज में वर्गीकृत किया गया है, ग्यारह, बारह, तेरह या चौदह। ठीक है, एक बार हमने सोसाइटी का क्लासिफिकेशन देखा था तो जितनी भी सोसाइटीज़ रजिस्टर मान लो, ठीक है, जितने भी सोसाइटीज़ के कैटेगरी आपको देखने को मिलते हैं उसकी संख्या बताइएगा, ग्यारह, बारह, तेरह या चौदह। बारह, ठीक है, बारह तेरह में आंकड़ा झूल रहा है, सही इसका आंसर रहेगा क्या रहेगा, बारह। टोटल आपको बारह देखने को मिलता है। वो बारह कौन कौन सी है हमने एक बार देखा था। जो सबसे पहले सेक्शन टेन है ना, मतलब धारा दस है, ये आपको सोसाइटी का वर्गीकरण से रिलेटेड प्रोविजंस देखने को मिलता है। ठीक है, इसमें कौन कौन से आते हैं, टोटल ट्वेल्व होते हैं, बहुत सारे देखने को मिलते हैं। उपभोक्ता, कृषि, संघीय, सेंट्रल हाउसिंग, मार्केटिंग, बहुउद्देश्य, ठीक है, प्रोड्यूसर्स, प्रसंस्करण, संसाधन, सामान और औद्योगिकी सोसाइटी। टोटल बारह कैटेगरी इसमें आते हैं। ठीक है, बारह इसका सही आंसर रहेगा। बताइएगा किसी सोसाइटी के उपनियम में कोई भी संशोधन तब तक मान्य नहीं होगा जब तक आपका प्रस्तावित संशोधन के चार प्रतियां निर्धारित तरीके से किसी यानी किसको नहीं भेजी जा सकती। ठीक है, ठीक है, वो जो कॉपी होता है ना, चार कॉपीज भेजना अनिवार्य रहता है। किसको अनिवार्य रहता है, मुख्यमंत्री को, कलेक्टर को, रजिस्ट्रार को या प्रधानमंत्री को। क्या होता है, जैसे मान लीजिए किसी सोसाइटी के जितने भी उपनियम है ना, उसमें थोड़ा सा अमेंडमेंट कराना है हमको, ठीक है, संशोधन कराना है, तो जो चार कॉपीज़ रिक्वायर रहती है ना, वो चार कॉपीज़ को किसी को भेजना पड़ता है, तो उसका नाम बताइएगा, मुख्यमंत्री को, कलेक्टर को, रजिस्ट्रार को या प्रधानमंत्री को, किसको भेजेंगे चार कॉपी। ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। रजिस्ट्रार को भेजेंगे, रजिस्ट्रार को भेजेंगे क्या, ठीक है, बिल्कुल रजिस्ट्रार को भेजेंगे। अगर मान ली मान लीजिए कोई भी अगर सोसाइटी है उसके उपनियम में हमको संशोधन करना है, अमेंडमेंट करना है, तो उसके लिए चार प्रतियां मतलब चार कॉपीज निर्धारित की गई है। ठीक है, उस चार कॉपीज को रजिस्ट्रार को आपको भेजना पड़ेगा। ठीक है, सही इसका आंसर रहेगा रजिस्ट्रार। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। सहकारी समिति अधिनियम उन्नीस सौ साठ के किस भाग में आपको समिति के कर्तव्य, विशेष अधिकार, संपत्ति और निधि का उल्लेख देखने को मिलेगा? जैसे कि भाग भाग तो हमने शुरू शुरू में ही देखा था, उसको याद करके थोड़ा बताइएगा आपको कौन से भाग में जो समिति रहती है, सोसाइटीज़ रहती हैं, उसके कर्तव्य, ठीक है, विशेष अधिकार, संपत्ति और निधि का उल्लेख देखने को मिलेगा। दो, तीन, चार या पाँच, जल्दी करिएगा। <coughs> चार बता रहे हैं, भाग चार में देखने को मिलता है, भाग चार। ठीक है, भाग चार किससे रिलेटेड है? कर्तव्य, ठीक है, विशेष अधिकार, संपत्ति और निधि से। भाग चार इसका सही आंसर रहेगा, सी इसका सही आंसर रहेगा, इंपॉर्टेंट था। ठीक है, इनमें से आपको बताना है सही कथन कौन सा है। पहला कथन हम पढ़ते हैं, पहला कथन बोल रहा है इस अधिनियम को मध्य प्रदेश सहकारी सोसाइटी अधिनियम 1960 भी कहा जा सकता है। इसका विस्तार संपूर्ण छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में है। तीसरा स्टेटमेंट बोल रहा है यह उस तारीख से लागू होगा जो कि केंद्र सरकार अधिसूचना द्वारा निर्धारित करेगी। कौन सा स्टेटमेंट सही है? और ये जो स्टेटमेंट है ऑब्वियस सी बात है छत्तीसगढ़ यानी जो सहकारिता सोसाइटी अधिनियम है 1960 से ही रिलेटेड है, तो उससे रिलेटेड जो स्टेटमेंट, तीन स्टेटमेंट दिया हुआ है जैसे कि आप देख पा रहे हैं, कौन सा स्टेटमेंट सही है। ठीक है, जल्दी करिए, 18 क्वेश्चन में है, क्वेश्चन नंबर डालिएगा और जो आपको सही लग रहा है वो बताइएगा। ठीक है, बी, बी मतलब सेकंड और थर्ड आपको सही लग रहा है। ठीक है, सही इसका आंसर रहेगा इनमें से कोई भी नहीं। देखो पहला स्टेटमेंट में क्या गलती है, इस अधिनियम को मध्य प्रदेश सहकारी सोसाइटी अधिनियम 1960 कहा जाता है क्या? ऐसा नहीं कहा जाता है, छत्तीसगढ़ सहकारिता सोसाइटी एक्ट कहा जाता है। ठीक है, इसका विस्तार संपूर्ण छत्तीसगढ़ में है लेकिन संपूर्ण मध्य प्रदेश में आपको नहीं देखने को मिलता है। ठीक है, और यह उस तारीख से लागू होगा जो कि आपका राज्य सरकार अधिसूचना द्वारा निर्धारित करेगी। ठीक है, सही इसका आंसर रहेगा, तीनों स्टेटमेंट गलत हैं तो इनमें से कोई भी नहीं। ठीक है, चलिए इसमें आप बताइएगा छत्तीसगढ़ सहकारिता सोसाइटी अधिनियम के अनुसार कंपनी का अर्थ निम्नलिखित में से किस अधिनियम की धारा तीन में आपको परिभाषित कंपनी है। ठीक है, आपके ऑप्शन आपके सामने है, क्या बता रहे हैं, एमपी का नाम नहीं रहता है। ठीक है, एमपी का नाम नहीं रहता है, ऐसा थोड़ी आप पढ़ते हैं कि मध्य प्रदेश सहकारिता सोसाइटी अधिनियम, ऐसा थोड़ी ना पढ़ रहे हैं, छत्तीसगढ़ सहकारिता सोसाइटी अधिनियम 1960 आप पढ़ रहे हैं। ठीक है, चलिए इसमें बताइएगा जो छत्तीसगढ़ सहकारिता सोसाइटी अधिनियम है इसमें आपको कंपनी, कंपनी का अर्थ निम्नलिखित में से किस अधिनियम की धारा तीन में परिभाषित कंपनी है। ठीक है, बहुत सारे कंपनी अधिनियम यहाँ दिए हुए हैं, एक है 1954 वाला, 1955, 1956 या 1957। 1956 बता रहे हैं, सही इसका आंसर रहेगा बिल्कुल 1956 वाला, इसको आप याद रख लीजिएगा। ठीक है, क्या होता है कंपनी, जो कंपनी रहते हैं उसका अर्थ क्या है, कंपनी अधिनियम 1956। ठीक है, उसकी जो धारा तीन है उसमें जो परिभाषित है उससे आपको देखने को मिलता है। ठीक है, 19 का इंपॉर्टेंट है, कंपनी अधिनियम 1956 वाला। ठीक है, चलिए इसमें आपको बताना है जमा बीमा और क्रेडिट गारंटी निगम का अर्थ किस अधिनियम के तहत स्थापित जमा बीमा और क्रेडिट गारंटी निगम से है। ठीक है, बताइएगा इनमें से किससे रिलेटेड है, जो जमा बीमा और क्रेडिट गारंटी निगम है ना, इसका अर्थ किससे आपको रिलेटेड देखने को मिल जाएगा। जैसे कि बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे, जमा बीमा और ऋण गारंटी अधिनियम 1960 वाला, इकसठ वाला, बासठ वाला और तिरसठ वाला, इनमें से कौन सा सही होगा ये बताइए। ठीक है, जल्दी करिए।
ट्वेंटी का बी बता रहे हो, 1961 वाला। इसमें यहाँ किसकी बात हो रही है? जमा बीमा और क्रेडिट गारंटी निगम की यहाँ बात हो रही है। सही वाला कौन रहेगा? बी, बिल्कुल 1961 वाला, ठीक है। इसको आप याद रखिएगा, जो जमा बीमा और ऋण गारंटी निगम रहता है इसका अर्थ होता है जमा बीमा और ऋण गारंटी अधिनियम 1961, ठीक है। इसके तहत स्थापित जमा बीमा और ऋण गारंटी निगम 1961 वाला इसका सही आंसर रहेगा। चलिए इसका बताएगा, सोसाइटी के कितने प्रतिशत से अधिक सदस्य के अनुरोध पर यदि रजिस्ट्रार का मानना है कि सोसाइटी के उपनियम में संशोधन ऐसी सोसाइटी के हित में आवश्यक है और वांछनीय है तो उस लिखित आदेश के द्वारा ऐसा वो कर सकता है। इसमें ये कितने प्रतिशत बताना है, ठीक है, 33.33, 50, 66.66 या 75, कितने प्रतिशत का बोल सकते हैं अनुरोध होना चाहिए, ठीक है। जैसे कि हम लोग को एक जस्ट फॉर एग्जांपल ले लीजिए, कोऑपरेटिव सोसाइटी है, उसके उपनियम में, उसके बाई लॉज में थोड़ा अमेंडमेंट करना है, तो ऐसा अनुरोध कौन, कितने प्रतिशत का अनुरोध आना चाहिए, रिक्वेस्ट आना चाहिए कि हम लोग उसको प्रोसीड कर सकते हैं, ठीक है। जल्दी करिएगा, फिफ्टी, फिफ्टी होगा क्या? स्किप कर रहे हो, सही इसका आंसर क्या रहेगा? ये सब जितने भी हैं इसको नोट डाउन करते चलेगा अगर आप नोट्स मेंटेन कर रहे हैं, नहीं तो इसकी पीडीएफ ऐप में अवेलेबल रहती है, ठीक है। सही इसका आंसर रहेगा बिल्कुल फिफ्टी परसेंट। फिफ्टी परसेंट से अधिक सदस्य जो रहते हैं ना, अगर उनका रिक्वेस्ट आता है, उनका अनुरोध आता है, या मान लीजिए कोई रजिस्ट्रार है उसको ऐसा लगता है कि सोसाइटी के जितने भी उपनियम हैं बाईलॉज में अमेंडमेंट ज़रूरी रहता है और सोसाइटी के हित में रहता है और उसको टाला नहीं जा सकता, वांछनीय रहता है, तो उसके लिखित आदेश भी वो दे सकता है। लेकिन इसमें फिफ्टी परसेंट का रिक्वेस्ट एटलीस्ट आना चाहिए, तभी ना वो कर पाएगा, ठीक है। इसमें आपको बताना है, यदि रजिस्ट्रार का मानना है कि सोसाइटी के उपनियम में संशोधन ऐसी सोसाइटी के हित में आवश्यक है और वांछनीय है, तो वह निर्धारित तरीके से सोसाइटी को दिए जाने वाले लिखित आदेश द्वारा सोसाइटी के संशोधन करने की अपेक्षा कर सकता है। कितने दिन के अंदर अंदर, कितने दिन के अंदर अंदर ये उसको करना पड़ेगा? ऑप्शन तीस, साठ, पचहत्तर या अस्सी। जल्दी बताइएगा कितने दिन के अंदर अंदर जो रजिस्ट्रार है ना उसको ऐसा करना पड़ेगा। एपेक्स वाला क्वेश्चन बस एग्जाम में आ जाए, अच्छा ऐसा है क्या, ठीक है। चलिए जल्दी बताइएगा, ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन में है कितने दिन के अंदर अंदर? साठ दिन के अंदर अंदर, बिल्कुल साठ दिन के अंदर अंदर। ये सब जितने भी प्रोविजन है इसको याद रखिएगा, ठीक है। साठ दिन के अंदर अंदर उसको ऐसा करना पड़ेगा, ठीक है।
चलिए ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन लेते हैं। नाम परिवर्तन, नाम परिवर्तन छत्तीसगढ़ सहकारिता सोसाइटी अधिनियम की किस धारा के अनुसार आपको देखने को मिलेगा? ठीक है, which of the following section of the Chhattisgarh Sahakarita Society Act is related to name change, नाम परिवर्तन, ऑप्शन धारा ग्यारह, बारह, तेरह या चौदह। जैसे मान लीजिए कोई भी अगर सोसाइटी है, सहकारिता सोसाइटी है, उसका नाम चेंज करना है तो उसके प्रोविजंस आपको कौन सी सेक्शन में देखने को मिलते हैं? ठीक है, जल्दी करिएगा, जल्दी। ट्वेंटी थर्ड, ट्वेंटी थर्ड देखो ये आपको सेक्शन थर्टीन मतलब धारा तेरह में देखने को मिलते हैं। धारा तेरह किससे रिलेटेड है? नाम परिवर्तन से। इसके अलावा धारा जो ग्यारह रहता है, जैसे कि यहाँ पर मेंशन है, धारा ग्यारह क्या होता है, किसी सोसाइटी के जितने भी उपनियम रहते हैं, इन केस अगर उसमें अमेंडमेंट करना है उससे रिलेटेड आपको देखने को मिलते हैं। धारा बारह उपविधि में संशोधन का निर्देश देने की शक्ति वो किसके पास रहती है, उससे रिलेटेड प्रोविजन देखने को मिलते हैं। जो क्वेश्चन में पूछा जा रहा था नाम परिवर्तन किससे रिलेटेड है, धारा तेरह में रिलेटेड है। यहाँ धारा चौदह का भी जिक्र हुआ है, कुछ जितने भी प्रमाण पत्र रहते हैं उसका निर्णायक साक्ष्य होना, ठीक है, इसमें आपको रिलेटेड देखने को मिल जाएंगे। ठीक है, इस प्रकार से आपको थोड़ा याद करना पड़ेगा। क्वेश्चन में नाम परिवर्तन वाला पूछा था, सही इसका आंसर बनेगा सी। चलिए इसका बताइएगा, जनहित में पुनर्गठन की योजना बनाने की सरकार की शक्ति का उल्लेख अधिनियम की कौन सी धारा में आपको देखने को पड़ेगा? ठीक है, क्या होता है अगर मान लीजिए पब्लिक इंटरेस्ट में रहता है ना, तो जो सरकार रहती है ना, सरकार की शक्ति रहती है उसके पास, जो अधिनियम है, ठीक है, उसमें भी आपको मेंशन मिल जाएगा, जो सोसाइटी रहती है ना, पुनर्गठन की योजना वो बना सकती है सरकार, ठीक है। लेकिन ये प्रोविजन जो रहता है आपको कौन से सेक्शन में देखने को मिलते हैं, ऑप्शन आपके सामने है सिक्सटीन ए, बी, सी या सेवनटीन। ठीक है, reorganisation, plan of reorganisation in public interest by any of the government is related to which of the section. क्या बता रहे हैं सर, सोसाइटी का वर्गीकरण तेरह होगा क्या? सोसाइटी का वर्गीकरण, हाँ हमने एक बार एक डिस्कस भी किया था, ठीक है, आप वो क्वेश्चन को रेफर कर लीजिएगा। इसकी आपको पीडीएफ जैसे कि मैं बता रहा हूँ मिल जाएगी, ठीक है। अब जो जो थ्योरी मैं बता, बता रहा हूँ ना, वो उसको भी आप उसको रेफर कर सकते हैं, ठीक है। चलिए इसका बताएगा, रीऑर्गेनाइजेशन, रीऑर्गेनाइजेशन कर सकती है सरकार, ये आपको कौन से रिलेटेड प्रोविजंस मिलेगा? सही इसका आंसर रहेगा सिक्सटीन सी में। सिक्सटीन सी क्या रहता है, पब्लिक इंटरेस्ट में, जनहित में पुनर्गठन की योजना बनाने की सरकार की शक्ति से रिलेटेड है, ठीक है। सही इसका आंसर रहेगा सी, सिक्सटीन सी, सेक्शन सिक्सटीन सी, इसको याद रखेगा, ठीक है। इसके अलावा सिक्सटीन ए सोसाइटी द्वारा जो सहयोग है उससे रिलेटेड है, सिक्सटीन बी समाजों की जो साझेदारी है उससे, सिक्सटीन सी जनहित में पुनर्गठन की योजना और सरकार की शक्ति, सत्रह आपका देनदारी में पुनर्भुगतान और समाज में पुनर्निर्माण के लिए समझौता या व्यवस्था, ठीक है। चलिए इसका बताइएगा और क्या बता रहे हैं।
सर बुक में तेरह दिया हुआ है, कौन सा तेरह दिया हुआ है आप एक बार थोड़ा कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं उसको एक बार रेफर कर लूँगा, ठीक है। <coughs> चलिए ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन को लेते हैं और एक बार ये थोड़ा क्लियर बताइएगा कि तेरह दिया हुआ है ये किसका बता रहे थे, ठीक है। मैं जितने भी क्वेश्चन लाया हूँ ना बेर एक्ट से उठा के लाया हूँ, एक बार मैं, हो सकता है कि कभी कभी मिस्टेक होता है लेकिन एक बार मैं रेफर कर लूँगा, ठीक है। ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन को लेते हैं तब तक। ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन पूछ रहा है, निम्नलिखित को छोड़कर किसी भी व्यक्ति को किसी सोसाइटी के सदस्य के रूप में नहीं बनाया जा सकता। ऑप्शन आपके सामने है। पहला स्टेटमेंट बोल रहा है भारतीय अनुबंध अधिनियम 1872 की धारा 11 के तहत अनुबंध करने के लिए या छत्तीसगढ़ लोक न्याय अधिनियम 1951 के अंतर्गत पंजीकृत एक आपका सार्वजनिक न्याय, इसको प्रवेश नहीं दिया जा सकता, ठीक है। चलिए ऑप्शन आपके सामने है, ए बी सी या डी में से आपको बताना है। चलिए जल्दी बताइएगा, ठीक है। और थोड़ा फोकस करके बैठिए क्योंकि ये सब जितने भी हैं इम्पॉर्टेंट रहते हैं, ठीक है। इसको आप थोड़ा फोकस करके ही बनाइएगा, ठीक है। चलिए स्किप कर रहे हैं, सही इसका आंसर रहेगा ये दोनों को आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। इसमें पूछा जा रहा था किसको छोड़कर, किसको एक्सक्लूड एक्सक्लूड कर कर, यानी किसको छोड़कर कोई भी व्यक्ति को किसी सोसाइटी के सदस्य में रूप में प्रवेश नहीं दिया जाएगा, ठीक है। इन दोनों को हम लोग को एक्सक्लूड करना पड़ता है, ठीक है। सही इसका आंसर रहेगा वन एंड टू, ठीक है। क्या रहता है, भारतीय जो अनुबंध रहता है अधिनियम 1872 की जो सेक्शन 11 के तहत अनुबंध करने के लिए सक्षम व्यक्ति रहता है, ये भी इंक्लूड रहता है। और छत्तीसगढ़ लोक न्याय अधिनियम 1951 के अंतर्गत पंजीकृत एक आपका सार्वजनिक न्याय, ठीक है, इसको दोनों को करना पड़ता है इंक्लूड। चलिए इसमें आपको बताना है किसी भी समिति आयोजित बैठक में उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्य के कितने बहुमत आपको चाहिए, कितने बहुमत द्वारा पारित एक प्रस्ताव द्वारा किसी सदस्य को निष्कासित कर सकता है, एक चौथाई या आधा, दो तिहाई या तीन चौथाई। जैसे मान लीजिए किसी मेंबर को निष्कासित करना है तो उसके लिए आपको कितना बहुमत रिक्वायर होता है, इनमें से आपको बताइएगा, ठीक है। जल्दी बताइएगा, 26 क्वेश्चन में है दो तिहाई की तीन चौथाई, ठीक है। चलिए 26 टू थर्ड, टू थर्ड रहता है क्या, टू थर्ड नहीं रहता है, थ्री फोर्थ रहता है, ठीक है। अगर मान लो कोई समिति है, समिति आयोजित बैठक है, ठीक है, जैसे मान लीजिए वो बैठक रहती है ना, उसमें उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्य का थ्री फोर्थ बहुमत आपको रिक्वायर्ड रहता है, ठीक है। जैसे मान लीजिए कोई मीटिंग चल रही है, उसमें जो उपस्थित रहते हैं और मतदान करने वाले सदस्य रहते हैं उसका थ्री फोर्थ मेजॉरिटी पारित होने पर एक प्रस्ताव पारित होता है तो वो एक सदस्य को निष्कासित कर सकते हैं, ठीक है। थ्री फोर्थ इसका सही आंसर रहेगा, थ्री फोर्थ इंपॉर्टेंट था। चलिए बताइएगा, यदि सोसाइटी अपने पंजीकृत पते पर दिन प्रतिदिन का कारोबार नहीं कर रही है और अपने पंजीकृत पते पर सोसाइटी के जितने भी संबंधित रिकॉर्ड है वो नहीं रख रही है, तो सुनवाई कर उचित अवसर देने के बाद रजिस्ट्रार जिम्मेदार अधिकारी पर कितने रुपए का जो अधिक यानी अधिकतम जुर्माना है लगा सकता है। ठीक है, जुर्माना जो लगाना है उससे अधिक नहीं होना चाहिए, उसका बताइएगा इनमें से क्या रहेगा। ठीक है, जो इन केस मान लीजिए पेनाल्टी लगेगा ना तो इससे अधिक नहीं होना चाहिए, ऐसी बात हो रही है, तो वो पेनाल्टी कितनी होगी, फिफ्टी के की होगी कि ट्वेंटी फाइव कि सेवेंटी फाइव कि वन लाख? सही इसका आंसर रहेगा पेनाल्टी सेवेंटी फाइव तक रहेगी। ठीक है, सेवेंटी फाइव के इसका सही आंसर रहेगा। ये सब जितने भी हैं, जैसे कि कोई पंजीकृत सोसाइटी है वो दिन प्रतिदिन का कारोबार नहीं कर रही है, ठीक है, अपने पंजीकृत पते पर सोसाइटी का कोई भी संबंधित रिकॉर्ड नहीं है, ऐसा आपको केस देखने को मिलता है, सही इसका आंसर रहेगा सेवेंटी फाइव के। ठीक है, यही बस एक केस है, सेवेंटी फाइव के इसका सही आंसर रहेगा। ठीक है, एक बार आप उसमें रेफर भी कर सकते हैं, सेवेंटी फाइव के इसका सही आंसर रहेगा। ठीक है, चलिए, सोसाइटी के बोर्ड में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़े वर्ग के सदस्य में सीटों का आरक्षण उनकी सदस्य के अनुपात का होगा, बशर्ते वह ऐसे आरक्षण बोर्ड की सदस्यता के कितने प्रतिशत से अधिक नहीं होना चाहिए। ठीक है, वो रिजर्वेशन की बात हो रही है, कितने प्रतिशत से अधिक नहीं होना चाहिए। जैसे कि मान लीजिए कोई अगर सीट्स रिजर्व भी है, ठीक है, तो उसका भी एक लिमिटेशन होता है ना, कितने प्रतिशत से वो अधिक नहीं होना चाहिए, ऐसी बात ये पूछ रहा है। 25, 50, 66.66 या 75। ठीक है, जल्दी करिए, एकदम इजी है, मेरे ख्याल से बता पाएंगे। इसका रिजर्वेशन का जो रिक्वायरमेंट रहता है कितने प्रतिशत से अधिक नहीं होता है, 50% से अधिक नहीं होता है। ठीक है, 50% से अधिक नहीं रहता है। चलिए, एक सदस्य को बिना उचित कारण के लगातार कितनी बैठक में जानबूझकर, ठीक है, वो जानबूझकर अनुपस्थित रहता है और जो उसे उचित अवसर देने के बाद भी साबित होता है कि वह बोर्ड का सदस्य नहीं बनना, यानी नहीं बनना चाहता है और सभी जितने भी परिणाम लाभ रहते हैं उससे वंचित कर दिया जाता है, यानी वो कितने सिटिंग्स में वो जानबूझकर अनुपस्थित रहेगा, तो ऐसा आपको देखने को मिलता है, 2, 3, 4 या 5। ठीक है, जल्दी बताइए, जल्दी, यानी उसको वो कितनी बैठक, ठीक है, जितने भी बैठक होते हैं उसमें वो जानबूझकर अनुपस्थित रहता है। ठीक है, जल्दी बताइए क्या बोल रहे हैं, 3 बोल रहे हैं, टोटल 3 इसका सही आंसर रहेगा। ठीक है, जैसे मान लीजिए कोई भी अगर मेंबर है वो जानबूझकर लगातार 3 बैठक में अनुपस्थित रहता है तो फिर क्या होता है, वो जो बोर्ड का सदस्य नहीं बन पाएगा और जितने भी प्रिविलेजेस रहते हैं ना उससे वो वंचित हो जाता है, लगातार 3 बैठक। ठीक है, चलिए, प्रत्येक सोसाइटी प्रत्येक वित्त वर्ष की समाप्ति के कितने महीने के भीतर रजिस्ट्रार को रिटर्न दाखिल करेगी? ठीक है, जल्दी बताइएगा।
सिक्स मंथ्स, ठीक है। चलिए जल्दी करिएगा। यानी ये क्या होता है, जैसे कि एक कोऑपरेटिव सोसाइटी रहती है ना, कोई भी एक फाइनेंशियल ईयर पकड़िए, उसकी समाप्ति के कितने महीने के भीतर रजिस्ट्रार को रिटर्न दाखिल करेगी, रजिस्ट्रार को उसको रिटर्न देना पड़ता है, ठीक है। सही इसका आंसर रहेगा छः महीने। क्या रहता है, प्रत्येक सोसाइटी को प्रत्येक वित्त वर्ष की समाप्ति के कितने महीने, छः महीने के भीतर रजिस्ट्रार को रिटर्न दाखिल करना रहता है। सिक्स मंथ इसका सही आंसर रहेगा। चलिए इसका बताइएगा, रिकॉर्ड आदि जब्त करने की रजिस्ट्रार की जो शक्ति है निम्नलिखित में से कौन से सेक्शन में आपको देखने को मिलेगी, मतलब कौन से धारा में आपको देखने को मिलेगी, 56, 57, 58, 59, ठीक है। जल्दी बताओ, जल्दी, इसमें आपको कौन से सेक्शन में ये सब प्रोविजंस आपको देखने को मिलते हैं। क्या रहता है, रिकॉर्ड आदि जब्त करने की जो रजिस्ट्रार की शक्ति रहती है, वो जो पावर रहती है, जैसे मान लीजिए कोई भी पावर सीजर ऑफ रिकॉर्ड से रिलेटेड, ये किस में आपको देखने को मिलता है, ठीक है। सही इसका आंसर रहेगा सेक्शन 57 में। सेक्शन 57 में जितने भी अभिलेख रहते हैं ना, अभिलेख आदि जब्त करने की रजिस्ट्रार की शक्ति आपको देखने को मिलेगी। बी इसका सही आंसर रहेगा सेक्शन 57 में, ठीक है। चलिए इसका बताइएगा, थर्टी सेकेंड में है, अल्पावधि सहकारी ऋण आपका संरचना सोसाइटी के उपनियम और उपनियम में कोई भी संशोधन आवेदन प्राप्त होने की तारीख से कितने दिन के भीतर रजिस्ट्रार द्वारा पंजीकृत किया जाएगा, 25, 30, 45 या 60, ठीक है। जल्दी बताइएगा। और इतने लोग बैठे हैं, जैसे जस्ट फॉर एग्जांपल मेरे को 60 लोग दिख रहे हैं, ठीक है, लाइक 25 लोग करते हो, ऐसा क्यों कर रहे हो, ठीक है, ये थोड़ा बताइएगा। और जितने लोग बैठ रहे हैं उसका लगभग 50% भी लाइक नहीं करता है, ठीक है। ये बात हमेशा बोलना पड़ता है, सर भी बोलते हैं, मैं तो थोड़ा उतना ज़्यादा नहीं बोलता हूँ क्योंकि मैं ये समझ के चलता हूँ कि अब इन लोग apex bank की तैयारी कर रहे हैं, पीएससी vyapam की तैयारी करते हैं, अब इन लोगों को ऐसा बताना पड़ेगा कि लाइक करो तो वो भी थोड़ा ठीक नहीं लगता है ना, इसलिए खुद ब खुद लाइक करा करो, ठीक है। तभी तो हम लोगों को मोटिवेशन मिलेगा कि एटलीस्ट ये सेशन हम लोग ला सकें, ठीक है। अब ऐसा रिस्पॉन्स आएगा कि साठ लोग बैठे हैं, लाइक ट्वेंटी फाइव भी नहीं कर रहे हैं, तो वो सही भी नहीं लगता है। चलिए इसका सही आंसर रहेगा तीस दिन। देखो क्या रहता है, एक अल्पावधि सहकारी ऋण संस्थान सोसाइटी रहते हैं, उसके उपनियम और उपनियम में कोई भी मान लीजिए संशोधन करना है, उसका आवेदन प्राप्त होने की तारीख से तीस दिन, कितने, तीस दिन के भीतर रजिस्ट्रार द्वारा यानी पंजीकृत किया जाएगा, ठीक है। सही इसका आंसर रहेगा थर्टी डेज़ के अंदर अंदर, ठीक है, थर्टी डेज़ के अंदर अंदर ये करना अनिवार्य रहता है, ठीक है। किसी भी बताइएगा अल्पकालीन सहकारी ऋण यानी संचालन सोसाइटी के शेयर पूंजी में राज्य सरकार की जो सदस्य सदस्यता है, ठीक है, मेंबरशिप है, कितने प्रतिशत से अधिक नहीं होनी चाहिए, पच्चीस, पचास, पचहत्तर या नब्बे, ठीक है।
ठीक है, लाइक करा करो। अब मेरे ख्याल से इतने तो आप थोड़े समझदार रहेंगे ही कि इतने समझदार रहेंगे कि थोड़ा बार बार बोलना इसको ना पड़े। ठीक है, बार बार बोलना अच्छा भी नहीं लगता है। चलो इसका बताइएगा, और बताइएगा स्ट्रीमिंग में कोई दिक्कत तो नहीं है ना, थोड़ा एरर मैसेज मेरे को दिख रहा था। थर्टी थर्ड क्वेश्चन में है, क्या पूछा जा रहा है, किसी भी अल्पकालीन सहकारी ऋण संचालन सोसाइटी के शेयर पूंजी में राज्य सरकार की जो सदस्यता है कितने प्रतिशत से अधिक नहीं होनी चाहिए। ठीक है, सही इसका आंसर रहेगा पच्चीस प्रतिशत। जैसे कोई भी सर, यानी क्या रहती है, कोई भी राज्य सरकार रहती है ना, उसके अंशदान पच्चीस प्रतिशत से अधिक नहीं रहता है। ठीक है, सही इसका आंसर रहेगा ट्वेंटी फाइव परसेंट। चलिए इसका बताएगा थर्टी फोर्थ क्वेश्चन में है, जल्दी जल्दी करेंगे। प्रत्येक सोसाइटी वित्त वर्ष की समाप्ति पर कितने महीने की अवधि के भीतर अपने सदस्य की एक आम बैठक बुलाएगी? तीन, छः, आठ या नौ। ठीक है, जल्दी बताइएगा। सब लोग लाइक कर दिए हैं, ठीक है, सब लोग लाइक कर दिए हैं, देख लेते हैं कितने लोग लाइक करे हैं। ठीक है, सब लोग नहीं करे हैं, फोर्टी फाइव लाइक्स आए हैं। चलो जाने दो उसको, थोड़ा क्वेश्चन पे फोकस करते हैं। क्या बोल रहा है, प्रत्येक सोसाइटी वित्त वर्ष की समाप्ति के कितने महीने की अवधि के भीतर अपने सदस्य की एक आम बैठक बुलाती है। ठीक है, सही इसका आंसर रहेगा छः महीने के भीतर भीतर। ठीक है, छः महीने के भीतर उसमें क्या रहता है, जैसे मान लीजिए कोई कोऑपरेटिव सोसाइटी रहता है, विश्व यानी कोई भी अगर फाइनेंशियल ईयर ख़त्म होता है, वित्त वर्ष खत्म होता है, तो उसकी समाप्ति के छः महीने की अवधि के भीतर अपने सदस्य की एक जनरल मीटिंग बुलाती है। ठीक है, एक आम बैठक बुलाती है। यदि समिति का कार्यकाल वार्षिक आम बैठक की तारीख से कितने महीने के भीतर की अवधि में समाप्त हो जाता है तो समिति का जो चुनाव है ना वो समाप्त मान लिया जाएगा। ठीक है, इसमें अवधि पूछा जा रहा है कितने महीने की अवधि के भीतर समाप्त हो जाएगा। ठीक है, वो जो कार्यकाल रहता है कितने महीने के अवधि के भीतर समाप्त हो जाएगा, तो वो जो समिति का चुनाव है ना वो भी समाप्त मान लिया जाएगा। ठीक है, चलो थोड़ा फोकस करके बैठो। ठीक है, थर्टी फिफ्थ क्वेश्चन में है, थर्टी फिफ्थ क्वेश्चन का बताइएगा, तीन, छः, आठ या नौ, जल्दी करो। ठीक है, जल्दी, क्या बता रहे हो, कोई बता भी रहा है कि नहीं? सही इसका आंसर क्या रहेगा, थर्टी फिफ्थ का सही आंसर रहेगा टोटल तीन। ठीक है, जैसे कोई समिति रहती है, जैसे कोई कोऑपरेटिव सोसाइटी रहती है, उसके कार्यकाल वार्षिक आम बैठक की तारीख से तीन महीने की अवधि के भीतर अगर समाप्त हो जाता है तो समिति रहती है वो चुनाव संपन्न मान लिया जाता है। ठीक है, सही इसका आंसर रहेगा तीन महीने के भीतर। चलिए, रजिस्ट्रार बैठक आयोजित करने की अवधि को कितने महीने से अधिक नहीं बढ़ाया जा सकता है? कोई जैसे कोई रजिस्ट्रार अगर रहता है ना, रजिस्ट्रार वो बैठक रहता है ना, यानी बैठक आयोजित करने की जो अवधि रहती है वो बढ़ा सकता है, लेकिन उसकी भी एक लिमिटेशन रहती है। वो लिमिटेशन के बारे में आपको बताना है कितने महीने से अधिक वो नहीं बढ़ा सकता, तीन, छः, आठ या नौ। ठीक है, ये सब बेसिक क्वेश्चन रहते हैं, थोड़ा बताइएगा। थर्टी सिक्स क्वेश्चन में है, बेसिक क्वेश्चन रहते हैं, एग्जाम में डायरेक्ट पूछे जाते हैं। ठीक है, जल्दी बताइए। थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स का बी बोल रहे हो, ठीक है, थर्टी सिक्स का सही आंसर रहेगा ए, तीन महीने से अधिक नहीं बढ़ा सकता। जैसे कोई रजिस्ट्रार रहता है ना, रजिस्ट्रार ऐसी आम बैठक जो रहती है, जैसे वो आम बैठक रहता है, कोई भी अगर जनरल मीटिंग रहती है ना, उसकी अवधि को तीन महीने से अधिक नहीं बढ़ा सकता। ठीक है, थ्री मंथ इसका सही आंसर रहेगा। किसी सोसाइटी के गठन, पंजीकरण या बनाए रखने या किसी व्यक्ति को सोसाइटी के सदस्य के रूप में स्वीकार करने के संबंध में ऐसे प्रश्न का निर्णय कहाँ लिया जाएगा और उसका निर्णय अंतिम होगा, इसके बारे में आपको बताना है। इसका निर्णय, फाइनल डिसीजन किसके पास रहता है? ऑप्शन है सुप्रीम कोर्ट के पास, उच्च न्यायालय के पास, राज्यपाल के पास या रजिस्ट्रार के पास। जैसे मान लीजिए कि कोई कोऑपरेटिव सोसाइटी है, ये सब जितने भी आपको दिख रहे हैं उसके गठन, पंजीकरण, उसके बने रहने के लिए, उसके वर्किंग के लिए, और ये सब जितने भी डिसीजन रहते हैं ना, ये सब मान लीजिए उसमें कोई प्रश्न उत्पन्न हो रहा है, ठीक है, ये सब जितने भी हैं उसके प्रश्न का जो निर्णय है किसके द्वारा होता है और उसका जो अगर डिसीजन आ गया सोसाइटी से रिलेटेड वो अंतिम रहेगा। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट करता है क्या? सुप्रीम कोर्ट ऐसा नहीं लेता है इस पर डिसीजन, ना कि उच्च न्यायालय, ठीक है, हाई कोर्ट भी नहीं लेता है, ना कि गवर्नर लेता है। सही इसका आंसर रहेगा रजिस्ट्रार लेता है। ठीक है, रजिस्ट्रार, रजिस्ट्रार क्या रहता है, अगर मान लो कोई भी सोसाइटी रहती है उसके गठन, पंजीकरण, ठीक है, उसके निरस्त होना और किसी भी व्यक्ति को सोसाइटी के सदस्य के रूप में प्रवेश होगा नहीं होगा, ये सब जितना भी डिसीजन रहता है, ये सब जितने भी रिलेटेड क्वेश्चंस रहते हैं इससे रिलेटेड कौन लेता है? रजिस्ट्रार। और वो रजिस्ट्रार का उसका जो निर्णय रहता है ना, निर्णय एकदम अंतिम होता है। ठीक है, चलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, इसमें बताना है रजिस्ट्रार किसी सोसाइटी के पंजीकरण के लिए आवेदन प्राप्त होने की तारीख से कितने दिन के भीतर निर्णय लेगा। ठीक है, ऑप्शन आपके सामने है, इसमें आप बताइएगा तीस, साठ, पचहत्तर या नब्बे। आ, हमारा छत्तीसगढ़ पूछ रहे हैं सर कितने बजे क्लास स्टार्ट होता है? मेरी क्लास ठीक है इलेवन थर्टी से स्टार्ट रहती है, इलेवन थर्टी ए एम, और सर की क्लास मतलब तुषार सर की क्लास नाइन थर्टी पी एम से स्टार्ट रहती है। ठीक है, आप इस टाइमिंग में जुड़ जुड़िएगा, शेड्यूल लगा रहता है, इसमें आपको ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप टेलीग्राम और व्हाट्सएप में भी जुड़ सकते हैं। ठीक है, उसमें हम अपडेट कर देते हैं एक घंटा पहले जब क्लास स्टार्ट होने रहती है। ठीक है, चलिए क्या पूछा जा रहा है क्वेश्चन में, यानी जो रजिस्ट्रार रहता है किसी सोसाइटी के पंजीकरण के लिए आवेदन प्राप्त होने की तारीख से कितने दिन के भीतर निर्णय लेता है। सही इसका आंसर रहेगा नब्बे दिन के भीतर, ठीक है। कितने दिन के भीतर? नब्बे दिन के भीतर उसको निर्णय लेना रहता है, ठीक है। तीस नहीं होगा, नब्बे रहेगा, ठीक है। नब्बे नब्बे दिन के भीतर उसको निर्णय लेना रहता है, ठीक है। इंपॉर्टेंट था, सबका तीस नहीं रहता है, नब्बे इसका सही आंसर रहेगा, ठीक है। चलिए थोड़े English के क्वेश्चन लेते हैं। English के क्वेश्चन और एक Maths का क्वेश्चन है, कंपाउंड इंटरेस्ट पे बेस रहेगा, कॉपी लेके बैठेगा, ठीक है। उसको आप हवा में नहीं सॉल्व कर पाएंगे। In the following the question, in the following question choose the word which best express the meaning of the given word canny. एक वर्ड दिया हुआ है कैनी, इसका बताइएगा इन सभी में से उसका मीनिंग को कौन सबसे बेस्ट तरीके से एक्सप्रेस कर रहा है, ठीक है। कैनी जो वर्ड है इसके मीनिंग को कौन सबसे बेस्ट तरीके से एक्सप्रेस कर पा रहा है, ऑप्शन आपके सामने है। ये सब क्वेश्चन बहुत कंफ्यूज करते हैं, इसलिए तो मैं लेके आया हूँ, ठीक है। अगर आप मेरा क्वेश्चन देख रहे हैं थोड़ा कंफ्यूज हो रहे हैं, अगर आप बेयर एक्ट देखेंगे ना तो और कंफ्यूजन होता है, ठीक है। तो वो बेयर एक्ट से ही मैं उठा के लेके आया हूँ कि आपको एटलीस्ट थोड़ा जितने भी ट्रिकी पार्ट है ना उसको आप एक दो बार रिवाइज करेंगे। पहली बार में थोड़ा कंफ्यूज होगा, सेकंड टाइम में थोड़ा सा क्लियर होगा, थर्ड टाइम में आपको याद हो जाएगा, ठीक है। आप लेकिन बेयर एक्ट थोड़ा पढ़ के देखिएगा, आपको और कंफ्यूजन हो जाएगा, ठीक है। इसलिए मैं सेशन लेके आया हूँ कि जितना भी थोड़ा बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन रहते हैं उससे आसान तरीके से सॉल्व हो सके, ठीक है। अब एक्ट पढ़ने बैठोगे ना तो आपको याद होने का कोई भी गुंजाइश नहीं रहेगा, ठीक है। मैं खुद बता रहा हूँ, मैं खुद एक्ट पढ़ा हूँ। अगर आप एक्ट पढ़ने जाओगे ना तो वो और कंफ्यूजिंग रहता है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर किसी में साठ, किसी पे नब्बे, वो और कंफ्यूज रहता है, उसमें तो बाई वर्ड दिया रहता है, ठीक है। आप कितने को मार्क करते रहोगे, चलिए ये प्रॉब्लम हो जाती है, ठीक है। चलिए थर्टी नाइन में क्या बोल रहा था, कैनी, तो उस ऐसा वर्ड बताना था जो कि इसके मीनिंग को बेस्ट तरीके से एक्सप्रेस कर पा रहा है। कैनी का सही रहेगा क्लेवर, ठीक है। कैनी का अर्थ क्या रहता है, canny means smart, smart witted, but suggest the someone is smart and self-serviced and possibly ever even in tricky way, ठीक है। क्लेवर इसका सही आंसर रहेगा, ठीक है। चलिए इसमें से आपको बताना है in the following the question choose the word which best express the meaning, मतलब इसको आप सिनोनिम भी कंसिडर कर सकते हैं। अलर्ट का सिनोनिम बता दीजिएगा, ऑप्शन आपके सामने है एनर्जेटिक, ऑब्जर्वेंट, इंटेलिजेंट या वॉचफुल, ठीक है। अलर्ट का आपको सिनोनिम बता सकते हैं, या एक ऐसा वर्ड बता दीजिए कि जो इसके मीनिंग को बेस्ट तरीके से एक्सप्रेस कर सके। क्या बता रहे हैं सर, बैंकिंग का क्वेश्चन नहीं है, बैंकिंग के क्वेश्चन नहीं है आज के सेशन में, लेकिन आने वाले सेशन में एक बैंकिंग का डेडिकेटेड सेशन भी आने वाला है, ठीक है। उसमें आपको सिर्फ बैंकिंग का क्वेश्चन मिलेंगे। आज का सेशन मोस्टली जो एक्ट है उस पर थोड़ा बेस था, ठीक है, और English और एक Maths का क्वेश्चन लेंगे, ठीक है, बैंकिंग क्वेश्चन आ जाएंगे। चलिए इसका बताइएगा, इसमें क्या बोल रहे हैं, अलर्ट। अलर्ट का इनमें से आप सिनोनिम देखेंगे ना, क्या रहेगा, वॉचफुल। अलर्ट, अलर्ट का आप जैसे आप जस्ट फॉर एग्जांपल ले लीजिए कि डॉग का, डॉग्स आर अलर्ट, अलर्ट रहते हैं ना उन लोग, मतलब वॉचफुल रहते हैं, ठीक है, सही इसका आंसर रहेगा वॉचफुल, ठीक है। इसका बताएगा लीव और remove from a place considered dangerous, इसका वन वर्ड सब्सटीट्यूट बताइए, उसको बोलते क्या है। जैसे कि मान लीजिए कोई भी अगर प्लेस है उसमें बहुत खतरा है, ठीक है, वो डेंजरस प्लेस है, डेंजरस प्लेस है, तो ऐसे में जो व्यक्ति निकलते हैं वहाँ से उसको रिमूव किया जाता है, तो उनको बोलते क्या है, ठीक है, ये बताइएगा। ऑप्शन आपके सामने है, इवेड, इवैक्यूएट, अवॉइड या एक्सटर्मिनेट। सर सीजी वाला, सीजी वाले, हाँ सीजी वाला में तो पास होना कंपलसरी है। और क्या बता रहे हैं, एक्ट 1960 में अपडेट कंटेंट कहाँ से मिलेगा, किसी को मालूम है क्या कहाँ से मिलेगा अपडेट कंटेंट? बेयर एक्ट से ही मिलेगा, ठीक है। चलिए फोर्टी फर्स्ट का बताइएगा, लीव और remove from a place considered dangerous, उसको बोलते क्या है, सही इसका आंसर रहेगा, ऐसे में बोलते हैं इवैक्यूएट, ठीक है। जैसे मान लीजिए कोई एक प्लेस है वो बहुत ख़तरनाक जगह है, ठीक है, ऐसे में जो लोग वहाँ से निकाले जाते हैं या उसको छोड़ने का जो क्रिया रहता है उसको इवैक्यूएट बोलते हैं, ठीक है। Evacuate, to move a people from a dangerous place to somewhere safer, to leave a place because it is dangerous, उसको बोला जाता है इवैक्यूएट, ठीक है। वन वर्ड सब्सटीट्यूट बताना था, इसका मीनिंग बताइएगा, ठीक है। टीटो टॉलर, इसका मीनिंग क्या है, ऑप्शन ए बता रहा है one who abstain from theft, one who abstain from meat, one who abstain from taking alcohol और one who abstain from malice. इसका मीनिंग आपको बताना है, ठीक है। ये वर्ड दिया हुआ है टीटो टॉलर, इसका मीनिंग किसी को पता है क्या, ठीक है, जल्दी बताइए, इंपॉर्टेंट है, कभी सुना है इसके बारे में। टीटो टॉलर, श्रद्धा जी क्या बता रहे हैं, one who abstain from taking alcohol, ठीक है, बिल्कुल, one who abstain from taking alcohol, मतलब एक ऐसा पर्सन की हम बात कर रहे हैं जो कि अल्कोहल नहीं लेता है, ठीक है, उसको बोलते हैं। A tea teetotaler is someone who does not drink alcohol, ठीक है, सही इसका आंसर क्या रहेगा, one who abstain from taking alcohol. Synonym of teetotaler क्या रहता है, अब्सटेनर रहता है, वूजर, ठीक है, नॉन ड्रिंकर, ये सब आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। इंपॉर्टेंट था, एग्जाम में एक बार आ चुका है।
ठीक है, बताइएगा, a person interested in collecting, studying and selling of old things is known as, या आप उसका वन वर्ड सब्स्टिट्यूट आप बता सकते हैं, इनमें से क्या रहेगा? एंटिक्यूअर या जंक डीलर, क्रैंक या आर्कियोलॉजिस्ट। ठीक है, यहाँ एक ऐसे पर्सन की बात हो रही है जो इंटरेस्टिंग है, इंटरेस्टेड है किसमें, collecting, studying and selling of old things. इसमें बोलते क्या है उस पर्सन को, ठीक है, उसका वन वर्ड सब्स्टिट्यूट बताइए। एंटिक्यूअर बोलते हैं क्या? सही इसका आंसर रहेगा एंटिक्यूअर। ठीक है, a person who studies, collect, sell old things, इसको बोलते हैं antiquary. The word comes from the Latin word antiquare which means pertaining to antique. ठीक है, सही इसका आंसर ए रहेगा। चलिए इसका मीनिंग बताइए। ये एक फ्रेज है, ईडियम्स एंड फ्रेजेस से रिलेटेड है। टू एंड इन स्मोक, इसका मीनिंग क्या रहता है? To make completely understand, to ruin oneself, to excite great applause, to overcome someone. To end in smoke, जैसे कि ये दे दिया है टू एंड इन स्मोक, लेकिन इसका मतलब क्या निकल के आता है? ठीक है, जल्दी पता है क्या किसी को टू एंड इन स्मोक का मतलब क्या है? टू एंड इन स्मोक, जैसे कि आप अगर इसका यूज़ करते हो किसी के लिए तो उसका मतलब क्या निकल के आएगा? To end in smoke, to make completely understand, नहीं, ठीक है, ऐसा नहीं होता है। टू एंड इन स्मोक का मतलब होता है टू रुइन वन सेल्फ। ठीक है, अपने आप को ही रुइन करना, उसको बोला जाता है टू रुइन वन सेल्फ। क्या रहता है देखो, टू एंड इन स्मोक, इसका मतलब एक ईडियम रहता है सबसे पहले, मतलब क्या रहता है? कम टू नथिंग और to not produce good result. ठीक है, जैसे कि मान लीजिए आपको अगर कुछ नहीं मिल रहा है, अगर उसका गुड रिजल्ट नहीं मिल रहा है, तो उसको बोला जाता है to end in smoke, to ruin oneself. It refers to a plan, effort and expectation that has failed. ठीक है, एग्जाम्पल आप ले सक, ले सकते हैं, all the effort of the teacher to make the student listen end in smoke. ठीक है, जैसे कि आपने कुछ किया वो फेल हो गया तो उसको आप दर्शाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल से मेरे ख्याल से समझ में आया होगा। All the effort of teacher to make the student listen end in smoke, सही इसका आंसर रहेगा टू रुइन आवर सेल्फ। ठीक है, चलिए टू बी अबव बोर्ड, इसका मतलब बताइए। To have a good height, to be honest in any business deal, to have no depth या to try to be beautiful. To be above board, इसका मतलब क्या रहता है? ठीक है, जैसे कि आप जस्ट फॉर एग्जांपल इसका यूज़ कर रहे हैं तो इसका मतलब क्या निकल के आ रहा है? वेंट इन वेन। हाँ, वेंट इन वेन भी आप इसके लिए यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, जैसे आप कोई भी कार्य करें वो सफल नहीं हुआ तो एंड इन स्मोक का आप इसका यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। ऑनेस्ट बता रहे हैं, मतलब to be honest in business deal, to be above board का मतलब क्या रहता है, to be honest in business deal, ठीक है। To be above board, it is an idiom that meant to be honest, fair and not expecting to hide anything और एनी चीट एनीवन, ठीक है। आप अगर ऑनेस्ट रहते हो, फेयर रहते हो और किसी को ठगने का अगर कार्य नहीं करते हो तो उसको बोलते हैं, ठीक है, to be honest in business deal. कोई भी अगर बिजनेस डील कर रहे हो उसमें आप थोड़ा ऑनेस्ट रहते हो उसको बोला जाता है, ठीक है। एग्जाम्पल आप ले सकते हैं, the admission process of Saint Soldier School are completely fair and above board, ठीक है। सही इसका आंसर रहेगा to be honest in business deal. चलिए इसका बताएगा दार्जिलिंग ग्रोस ट्री, एक वर्ड दिया हुआ है, इसको आप चेंज करिएगा, ठीक है। ऑप्शन आपके सामने है, tea is tea is being grown in Darjeeling, let the tea be grown in Darjeeling, tea is grown in Darjeeling या टी ग्रोज इन दार्जिलिंग, ठीक है। दार्जिलिंग ग्रोस टी, इसको आप चेंज करिए इसका फॉर्म, ठीक है। ये क्या दिया हुआ है, दार्जिलिंग ग्रोस टी, इसमें आपको फॉर्म चेंज करना है इसका, ठीक है। कोशिश करिएगा, अगर किसी को पता है तो बताइएगा, ठीक है। सी बोल रहे हैं, 46 क्वेश्चन में है, ठीक है। 46 क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, एक पैसिव वॉइस दिया हुआ है, ठीक है, उसको आपको चेंज करना है, ठीक है, जल्दी करिएगा। सॉरी, वॉइस दिया हुआ है, वॉइस का फॉर्म चेंज करना है। सही इसका रहेगा tree tea is grown in Darjeeling, ठीक है। सही इसका आंसर रहेगा, ये इसका वॉइस चेंज करना था, tea is grown in Darjeeling, ठीक है। सी इसका सही आंसर रहेगा। डू यू इमिटेट अदर, इसका भी आपको वॉइस चेंज करना है, ऑप्शन आपके सामने है। Are others been imitated by you, are other imitated by you, have others been imitated by you और were others been imitated by you. इसका वॉइस चेंज करना है, ठीक है। जो भी आपको वॉइस दिख रहा है क्वेश्चन में, डू यू इमिटेट अदर्स का, इसका आपको वॉइस चेंज करिएगा और बताइएगा सही इनमें से कौन सा है, option A B C D में से, ठीक है। 47 क्वेश्चन में है, वॉइस चेंज करना है जल्दी। 47, 47 का क्या रहेगा, are others imitated by you, ठीक है, बी रहेगा, क्या बी रहेगा, बिल्कुल बी रहेगा। डू यू इमिटेट अदर्स, इसका आप वॉइस चेंज करेंगे तो क्या रह जाएगा, are others imitated by you, ठीक है, बी इसका सही आंसर रहेगा। चलिए इसमें बताना है, एक इनडायरेक्ट स्पीच दिया हुआ है, she said that her brother was getting married. ये इनडायरेक्ट स्पीच है, इसको आपको डायरेक्ट स्पीच में कन्वर्ट करना है इन सभी ऑप्शंस के अनुसार, ठीक है। क्या है, she said that her brother was getting married, जल्दी ट्राई करिएगा, ठीक है। एक इनडायरेक्ट स्पीच दिया हुआ है, डायरेक्ट स्पीच में कन्वर्ट करना है।
48 का सी बता रहे हैं, मतलब she said my brother is getting married, C इसका रहेगा बिल्कुल, ठीक है। एक इनडायरेक्ट स्पीच था that she said that her brother was getting married, ठीक है, इस इनडायरेक्ट का दिया हुआ है, तो इसका क्या रह जाएगा, वॉज गेटिंग मैरिड का अगर आप इनडायरेक्ट स्पीच में कन्वर्ट करेंगे तो इज गेटिंग मैरिड इसमें बनेगा, ठीक है, सी इसका सही आंसर रहेगा। चलिए इसको ट्राई करिएगा। The boy said who dare call you a thief, ठीक है, एक डायरेक्ट स्पीच दिया हुआ है, इसको आपको इनडायरेक्ट फॉर्म में कन्वर्ट करना है, ठीक है, जल्दी करिएगा। क्वेश्चन है the boy said who dare call you a thief, इसको आपको क्या करना है, इनडायरेक्ट फॉर्म में कन्वर्ट करना है, ठीक है। चलिए क्या बता रहे हैं, ये बता रहे हैं the boy inquired, boy inquired who dare call you thief, ऐसा रहेगा क्या, ठीक है, ऐसा रहेगा, ठीक है, यानी बॉय ने क्या किया, इंक्वायर्ड किया, ठीक है, इंक्वायरी की, who dare call him a thief, ठीक है, ए इसका सही आंसर रहना चाहिए। चलिए लास्ट क्वेश्चन है, लेकिन सेशन को एंड करने से पहले इसको सॉल्व करेंगे और आपको लाइक करके जाना है, ठीक है। इसमें क्या बोल रहा है, साधारण ब्याज, ठीक है, सिंपल इंटरेस्ट की यहाँ बात हो रही है। छः वर्ष में एक राशि साठ प्रतिशत की उसमें वृद्धि होती है, ठीक है, क्या रहता है, सिक्सटी परसेंट से वो बढ़ जाती है। उस दर पर तीन वर्ष बाद बारह हज़ार रुपये का जो चक्रवृद्धि ब्याज है वो क्या होगा, ठीक है। चलिए इसको सॉल्व करेंगे। सबसे पहले क्या रहेंगे, देखो जो प्रिंसिपल अमाउंट है ना उसको हम लोग क्या मान लेंगे, हम लोग हंड्रेड मान लेंगे। प्रिंसिपल अमाउंट को हंड्रेड मानने के बाद एस आई क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कितना है, सिक्सटी, सिक्सटी परसेंट की वृद्धि हो रही है तो एस आई सिक्सटी हो जाएगा। टी जैसे कि यहाँ क्वेश्चन में दिया हुआ है कितना है, सिक्स ईयर्स टाइम, ठीक है। तो इससे अपन रेट निकाल सकते हैं। रेट को डायरेक्ट फॉर्मूला में डालेंगे, hundred into sixty by hundred into six. अब ये फॉर्मूला कहाँ से आया, मेरे ख्याल से पता होना चाहिए, ठीक है, एस आई का ही फॉर्मूला है। तो रेट कितना आ जाएगा, सॉल्व करेंगे तो रेट कितना आएगा, टेन परसेंट तो रेट आया है। फिर क्वेश्चन में अगर आप आगे पढ़ेंगे तो पीक अपन को कितना लेना है, बारह हज़ार, ठीक है। अब इसमें जो टाइम पीरियड है वो कितना है, थ्री इयर्स, ठीक है, थ्री इयर्स टाइम पीरियड है। रेट अपन को यही वाला रेट लेना है, मतलब जो अपन निकाले थे टेन परसेंट पर एनम वाला, ठीक है। अब इसमें अपन को क्या निकालना है, कंपाउंड इंटरेस्ट का, यानी डायरेक्ट फॉर्मूला में डालेंगे, कंपाउंड इंटरेस्ट निकालना है, ठीक है। चक्रवृद्धि ब्याज यहाँ पूछा है, कंपाउंड इंटरेस्ट पूछा है, डायरेक्ट फॉर्मूला में ही डालते हैं तो कितना हो जाएगा, वन प्लस आर दिया हुआ है, आर की जगह टेन डालेंगे, हंड्रेड का ये कितना समय बोल रहा है, थ्री इयर्स बोल रहा है ना, तो रेस टू क्यूब कर देंगे माइनस वन, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, ट्वेल्व थाउजेंड।
into three thirty one by thousand. ठीक है, इसको आप सॉल्व करेंगे कितना हो जाएगा, थ्री नाइन सेवन टू रुपीज़। ठीक है, सही इसका आंसर आएगा three nine seven two rupees, three thousand nine hundred and seventy two. ठीक है, सॉल्व करिएगा। इन केस अगर कोई डाउट होगा तो बिल्कुल कमेंट सेक्शन में पूछेगा या रिकॉर्डेड भी देख लीजिएगा। इजी क्वेश्चन है। क्या दिया हुआ था, साधारण ब्याज पर छः वर्ष में एक राशि साठ प्रतिशत की वृद्धि होती है। ठीक है, तो एक प्रिंसिपल अमाउंट को आप हंड्रेड मान लिए, एस आई आपका सिक्सटी, टी सिक्स दिया हुआ है, उससे आप रेट निकालेंगे। इसी रेट का यूज़ करके जो आगे स्टेटमेंट दिया हुआ है, जैसे कि जो प्रिंसिपल अमाउंट बारह हज़ार टाइम थ्री इयर्स दिया हुआ है, इसी रेट का यूज़ करके आप उसका कंपाउंड इंटरेस्ट निकालेंगे जो कि three thousand nine hundred and seventy two आएगा। ठीक है, तो सेशन यहीं एंड करते हैं। इनकेस कोई डाउट होगा तो पूछिएगा। ठीक है, वीडियो को ज़रूर लाइक करके जाइएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। ठीक है, अपने फीडबैक दीजिएगा। ठीक है, चलिए सही इसका आंसर रहेगा लास्ट वाले का three thousand nine hundred and seventy two. ठीक है, सेशन यहीं एंड करते हैं। चलिए, ओके बाय, टेक केयर।